तारीक बताए जन्म तारीक पांज बारा ने दो हजार ग्यारा बच के दे सुबे कहां का जन्म है कुंडली ये बताती है घर के बाहर सीधे हाथ तरफ एक तिराहा चौराहा बनता है ठीक है आपके घर के सामने तरफ एक बहुत उम्र राज व्यक्ती रहते हैं, स्याने व्यक्ती रहते हैं, बुढ़े व्यक्ती रहते हैं, पुराने घर के सामने रहते हैं, अब पुराना नया घर ये तो हम नहीं जाना, ये तो आप बताओ, सही बात रहते हैं, हाँ सही बात, ठीक है, कुंडली ये बताती है, क कि आप किसी की बात नहीं मानते वो पीछे से मम्मी से रहला रही कि हाँ सही बात बात मानना सीखो दूसरी बात अब एक और रहस्य की बात होता रहे आपके घर में कोई सवेरे सवेरे आपके मित्र या तो आप टहलने जाते हैं खेलने जाते हैं या सवेरे कोई मित्र आता है वो सट्ोरिया है जूगा खेलता है सट्था कोई ना कोई आसा आचरन बोलो सही है सही है उसका नाम भी बता दें बोलो मानते हो सही है आपकी कुंडली बिलकुँ सही है आप उससे दूर रहें तो अच्छा है आगे आपकी मरजी, आपका नुक्षान हो शकता है, थोड़ा दूरी बना के रखें, कुंडली सही बताएं क्या जानना चाहते हैं, बीजनेस के बारे में, जा, बीजनेस में आगे कुछ सक्सेस के, मतलब बीजनेस के बारे में सवाल पूरा करें, देखो, कटनी सिंधियों का सहर है, सबेरे आदमी खड़ा कर दो, साम को दूसरा आदमी बना देंगे, प्राण भर नहीं डाल पाते, बाक्यों सब कर देंगे, तो वहाँ ब्यापार करना आसान नहीं है, तब जब आप ब्यापार नहीं बता, पूरा प्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो ब्यापार कैसे करेंगे? सवाल क्या? बिजनिस के विज़रे में क्या जानना चाहे? हमारे ख्याल से बोहत बड़ी पूंजी मत लगाना क्योंकि हमारे मत से अभी आपका अनुभव बहुत परिपक को नहीं और अनुभव कोई गुरु नहीं पहले तो हमारी सला मानो आप एक गाड़ी ले लो दो थेले बांधो और फेरी लगाओ नमस्ते बाभू जी नमस्ते अंका ले सेलिंग करना सुरू करो जब पब्लिक डीलिंग आ जाएगी तो ब्यापार करना अपने आप आ जाएगा अभी अनुभाव की कमी है बड़ा ब्यापार नहीं करना क्या ब्यापार करना चाहते हैं ये बताएं पापा का बिजनेस करने का सोच किस चीज का कोरियर आफिस है मधूर कोरियर मधूर कोरियर वो तो बना बनाया काम है आपके परिवार का है तो उसको करें, कट्टी में ही करना चाहते हैं मौगेली में है, मौगेली में हाँ तो उसको करें, उसमें क्या तकलिफ है बना-बनाया काम है, उसको कर सकते हैं साधी के लिए हो रहे हैं साधी के लिए सर्मा रहे हो या बरात में कैसे जाओगे अभी दो साल धाई साल बाकी दो धाई साल बाद अभी दिल्ली दूर है ध्यापार पर ध्यान दो ठीक है मेरी बिल्कुल बात नहीं मानता सर कोई बात नहीं मानता जो चीज की है तो हमने पहले ही बताये कुंडली देखके कुछ ऐसा कि बात मानने लगा बिलकुल नहीं बात मानता जिसके साथ बोलती हूँ कि मज जा तो उची के साथ जाता है देखे अगर ये अपने पूजा घर में या पूजन करते समय कभी भी कपूर जलाएगा या लोंग जलाएगा तो नीचे की ओर जाएगा कभी सुखी नहीं रहेगा बात भी नहीं मानेगा कपूर या लोंग तो नहीं जलाते हूँ कभी कपूर और लोंग नहीं जलाना है ठीक है आपको ऐसा करिए कि आप करें या ये करें इनके तरफ से थोड़ा सा नमकीन जो मिक्चर होता न वो नमकीन दान किया करें मंगलवार के दिन पापड होता न पापड अचार सलाथ पापड जो खाते हैं पापड दान किया करें ठीक है इसका स्वास्त भी नहीं ठीक होता मर्लब रहता हु पहले उपाय तो सुन लें हम बड़े काम की चीजां बताते हैं आधा दूरा सुनेंगे रिजल्ट नहीं आएगा नाम हमारा खराब होगा तो आप पापड दान करें नमकीन दान करें उससे सब कुछ ठीक हो जाएगा रही बात स्वास्त की आपके घर में पीछे तरफ ये घर है दर्वाजा यहां से पीछे तरफ एक खिडकी है पीछे तरफ कोई बिंडो है खिडकी है है ना उस खिडकी में ऐसा काला काला नीला नीला कोई कपड़ा लटक रहा है कोई परदा लगा है यहां पर पीछे तरफ कउवा आते हैं कि प्लाट पड़ा है पीछे ऐसे तो कउवा आते पक्षी वो खिड़की बंद कर दो जब तक कउवा उस खिड़की से दिखते रहेंगे यह लड़का बीमार रहेंगे समझ गए आगे कभी भी कउवा और कबूतर आपकी पीछे की खिड़की से नहीं दिखना चाहिए, जिन्दगी में, जब भी दिखेंगे, ये बीमार रहेगा, कमर में दर्द रहेगा, और कन्फ्यूज रहेगा, अच्छे, इसको कोई थोड़ा सा भी कोई हो जाता है, मालब इसको बहुत जल्दी टोना जादू लग जा जाता है, मालब इसको कोई कुछ कर देता है तो बहुत जल्दी इसको लग जाता है, वैसे सही बताएं, सही बताएं, हमारे पास जेवत इसका कामा ही इतना है, कि हमें कोई भ्रम फैलाने की जरूवत नहीं है, कोई के करने से इसके उपर कुछ नहीं हो रहा, इसके उपर खिडकी बंद कर दें पीछे वाली, ठीक है, या खिडकी में बाहर ऐसा काच लगा दें कि कोई बाहर की चीज अंदर ना दिखे, ये ठीक हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, दूसरी बात, आप लोग अपने पितरों को, पितरों के दिनों में, पितर में, खूप मान सम पूजन पाठ किया करें, पितरों में पितरों के नाम से दीपक जला दे, कुछ कर दिया करें, तो सुखी रहेगा, कुछ गड़बड़ी है, बोल ला हैं, तो इसमें क्या हर दे, कर दें ना, सुखी हो जाएगा, ठीक है, चलिए, गौर लिए,